ठीक है बच्चों, करते हैं आज शुरू अल्कोहल पर जो क्वेश्चन बोर्ड में आए हुए हैं। और इसी के साथ आपको सभी को नमस्कार। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप तैयार हो जाइए फटाफट। और आज आपको बताएंगे कि बोर्ड एग्जाम ने अल्कोहल के ऊपर किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखिएगा, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से प्राथमिक अल्कोहल कैसे बनाएंगे, रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। मैंने आपको दो वीडियो में ये वाली रिएक्शन करके दिखाई है, तो आज मैं आपको एक बार फिर दिखाता हूं कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से प्राथमिक अल्कोहल कैसे बनाएंगे। वैसे मुझे उम्मीद है जितने बच्चे यहाँ बैठे हुए हैं काफ़ी बच्चे जानते होंगे कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से प्राइमरी अल्कोहल कैसे बनता है। कोई बात नहीं, जो बच्चे नए ऐड हुए हैं, नए जुड़े होंगे जरूर कुछ ना कुछ बच्चे, तो वे अब समझ लें कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से प्राथमिक अल्कोहल कैसे बनेगा। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से प्राथमिक अल्कोहल कैसे बनाएंगे। पहले आपको ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का फॉर्मूला पता होना चाहिए। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मूला, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक आर एम जी एक्स, ये है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। अब इससे प्राथमिक अल्कोहल बनाने के लिए बोर्ड ने कहा हमसे, बोर्ड एग्जाम 2018 का क्वेश्चन है कि रासायनिक अभिक्रिया लिखिए, केवल रासायनिक अभिक्रिया पूछ रहा है वो इसकी। तो आप क्या करेंगे, इसकी रासायनिक अभिक्रिया लिखने के लिए आप लेंगे प्रोपेनल, प्रोपेनल से, प्रोपेनल क्या होता है, एच सी एच ओ, फॉर्मेल्डिहाइड को बोलते हैं प्रोपेनल। सॉरी यहां पर थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं मैं, प्रोपेनल नहीं मैथेनल से करेंगे, क्योंकि हम बना रहे हैं प्राइमरी अल्कोहल, हम बना रहे हैं प्राइमरी अल्कोहल, इसलिए हमें लेना मैथेनल, मैथेनल से। तो मैथेनल का फॉर्मूला क्या होता है, एच सी एच ओ, जिसे हम फॉर्मेल्डिहाइड भी कहते हैं। तो मैथेनल से कैसे बनेगा ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाएंगे तो प्राइमरी अल्कोहल। देखिए ध्यान से, मैथेनल को आप इस प्रकार लिखेंगे, ये है मैथेनल और इसमें बनाएंगे Grignard reagent R M G X. तो यहां पर जब हमने आर एम जी एक्स मिलाया है इसके अंदर, तो यहां पर अब ये बताया था मैंने योगात्मक यौगिक बनकर आएगा, यहाँ पर सी ऊपर O M G B R और एक वैलेंसी से जोड़ दीजिए आर। अब इसका कर देंगे आप हाइड्रोलाइसिस, आपको सिखा रखा मैंने पहले वीडियो में भी कैसे करेंगे हाइड्रोलाइसिस। प्लस ऐड कर दीजिए इसमें एच ओ एच और यहाँ बन जाएगा आपको R C H two O H plus M G B R O H. Grignard अभिकर्मक से भी हम प्राइमरी अल्कोहल बना सकते हैं। तो ये था ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से प्राइमरी अल्कोहल कैसे बनाएंगे। मैं थोड़ा सा साफ लिख देता हूँ इसको यहाँ को, आर ओ एच। आप आर की जगह ले सकते हैं सी एच थ्री। अगर आपने आर के स्थान पर सी एच थ्री लिया तो क्या बन जाएगा ये C H three C H two O H, ethanol, ethanol. Next question, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल के परस्पर अंतरों को किसी एक विधि द्वारा स्पष्ट कीजिए, पहचान कीजिए। तो प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल के परस्पर अंतरों को किसी एक विधि द्वारा स्पष्ट करना है, उसकी पहचान करनी है। तो बच्चों एक तो ल्यूकास रिएजेंट है, वो आपको बता दिया मैंने। एक विधि आपको वो बता देता हूं और उस विधि का नाम है अल्कोहल का विहाइड्रोजनीकरण। क्या है? विहाइड्रोजनीकरण विधि। विहाइड्रोजनीकरण विधि। हम इस मेथड से प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल की पहचान कर सकते हैं। कैसे? देखिएगा, जो प्राथमिक अल्कोहल होंगे तो प्राथमिक अल्कोहल क्या काम करेंगे यहाँ पर, प्राथमिक अल्कोहल जो है वो यहाँ पर जब हम प्राथमिक अल्कोहल C H three C H three C H two O H लेंगे प्राथमिक अल्कोहल, या C H three C H two, आप इसमें कर सकते हैं, थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं इसे, C H three C H two C H two O H ले सकते हैं। इसे बोलेंगे प्रोपेनल, प्रोपेनोल, प्रोपेनोल, क्या बोलेंगे इसे? प्रोपेनोल। और जब प्रोपेनोल में आप क्या मिलाएंगे, कॉपर मिलाकर इसे 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करेंगे, क्या मिलाकर इसमें? कॉपर, और 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो यहाँ से हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल अलग हट जाएगा, हाइड्रोजन, और क्या बचेगा?
C H three C H two C H O plus H two. तो एच टू तो वी हाइड्रोजनीकरण, वी का मतलब अलग हट जाना, अल्कोहल में से कौन अलग हटा? हाइड्रोजन अलग हटा, और हमें क्या मिला? एल्डिहाइड। कौन सा एल्डिहाइड है? प्रोपेनल, प्रोपेनल। तो प्राथमिक अल्कोहल जो होंगे जब उन्हें कॉपर के साथ 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं तो उनसे मिलता है हमें क्या? एल्डिहाइड। अगर अल्कोहल सेकेंडरी हुआ, द्वितीयक अल्कोहल हुआ, ये है एक द्वितीयक अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल, और जब इसे कॉपर की प्रेजेंस में 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो हाइड्रोजन अलग हट जाएंगे और आपको मिलेगा acetone, C H three C H three C double bond O. क्या मिलेगा आपको यहाँ पर? Acetone, C double bond O plus H two. विहाइड्रोजनीकरण, अल्कोहल में से हाइड्रोजन को अलग हटा दिया गया और इसका हो गया विहाइड्रोजनीकरण, और क्या मिल गया यहाँ पर? एसीटोन। तो इसका मतलब ये एसीटोन जो मिला यहाँ पर हमें, ये कौन सा अल्कोहल है? सेकेंडरी अल्कोहल क्या देता है? एसीटोन। और प्राइमरी देता है प्रोपेनल, एल्डिहाइड। और ये टर्सरी अल्कोहल हुआ हमारे पास, क्या हुआ? टर्सरी अल्कोहल हुआ। तो टर्सरी अल्कोहल जो हमें देगा तृतीयक अल्कोहल C H three C H three C H three C तृतीयक अल्कोहल, और इसे हम कॉपर की प्रेजेंस में गर्म करेंगे 300 डिग्री सेल्सियस पर, तो यह अब प्राइमरी ने क्या दिया? प्रोपेनल, सेकेंडरी ने क्या दिया? एसीटोन, कीटोन होता है एसीटोन एक, और तृतीयक अल्कोहल जो देंगे कॉपर की उपस्थिति में 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो यहां पर हमें मिलेगा alkene, C H three C H two C H double bond C H three. क्या मिला हमें यहाँ पर? एल्कीन। तो इस प्रकार जो हमें यहाँ एल्कीन मिला तो हम पहचान लेंगे कि कौन सा अल्कोहल प्राथमिक है, कौन सा अल्कोहल सेकेंडरी है और कौन सा अल्कोहल टर्सरी है। तो हमने कैसे पहचान करा? क्वेश्चन था प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल के परस्पर अंतर को किसी एक विधि द्वारा स्पष्ट कीजिए। तो एक विधि थी ल्यूकास एजेंट। ल्यूकास एजेंट में आपको पहले वीडियो में बताया था, उसमें क्या बताया गया था आपको कि यदि तीन अल्कोहल दे दिए गए आपको प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, और आप लोगों ने उसमें ल्यूकास अभिकर्मक मिलाया, निर्जल Z N C L two और सांद्र एच सी एल का मिक्सचर होता है ल्यूकास अभिकर्मक। तो तृतीयक अल्कोहल जो होगा वह तुरंत ही, बोलो क्या देगा, बहुत बढ़िया, तुरंत टर्बिडिटी, धुंधलापन, तुरंत ही धुंधलापन देगा। और द्वितीयक अल्कोहल क्या देगा, पाँच मिनट के बाद, पाँच मिनट के बाद उसमें प्रोसेस शुरू होगा और बहुत धुंधला होगा। और प्राथमिक अल्कोहल जो होगा उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, जैसा था वैसे ही रहेगा। और सेकेंडरी विधि जो थी इसकी सेकंड विधि वो थी विहाइड्रोजनीकरण द्वारा, विहाइड्रोजनीकरण से। इसमें क्या काम करा, अल्कोहल ले रखे थे अलग अलग और उनमें हमने क्या मिलाया, सब में कॉपर मिलाकर 300 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया। तो प्राथमिक अल्कोहल ने क्या दिया, एल्डिहाइड दिया। सेकेंडरी अल्कोहल ने क्या दिया, एसीटोन, और टर्सरी अल्कोहल ने क्या दिया, एल्कीन दिया। तो ये था अल्कोहल के प्राथमिक द्वितीयक और तृतीयक की पहचान कैसे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, ल्यूकास परीक्षण क्या है, इसका प्रयोग किस प्रकार के यौगिकों की पहचान करने में किया जाता है, उदाहरण से स्पष्ट कीजिए। तो बच्चों ल्यूकास अभिकर्मक क्या होता है आपको बताया अभी, निर्जल Z N C L two और सांद्र एच सी एल के मिश्रण को ल्यूकास अभिकर्मक कहते हैं। ल्यूकास परीक्षण जब पूछेंगे आपसे तो ल्यूकास परीक्षण में सबसे पहले आप क्या लिखोगे, निर्जल Z N C L two. क्या लिखोगे, निर्जल Z N C L two plus क्या ऐड कर दोगे, सांद्र एच सी एल, सांद्र एच सी एल। इसे बोलते हैं ल्यूकास अभिकर्मक। और इस अभिकर्मक से प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी अल्कोहल की पहचान की जाती है। इसी को ल्यूकास परीक्षण कहते हैं। कैसे करते हैं, जो ल्यूकास अभिकर्मक होता है, ल्यूकास अभिकर्मक को हम जो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी किसी भी अल्कोहल में मिलाएँगे, तीनों में मिला दिया हमने, तो जो अल्कोहल तुरंत ही धुंधला हो जाएगा डालते के साथ, धुंधला तुरंत क्विकली, तो वह कौन सा होगा बताइए, वह होगा टर्सरी अल्कोहल, तृतीयक अल्कोहल। बहुत बढ़िया। अगर हम क्या मिलाएँगे, ल्यूकास अभिकर्मक, और तुरंत धुंधला होता तो क्या तृतीयक अल्कोहल, अब पाँच मिनट के बाद हुआ तो द्वितीयक अल्कोहल, और यदि उसके कलर में कोई चेंज ही नहीं आया तो वह क्या होगा, वह एक प्राइमरी अल्कोहल होगा। तो इस प्रकार से ल्यूकास अभिकर्मक की हम पहचान कर सकते हैं। इसके बाद आता है बच्चों ल्यूकास अभिकर्मक की पहचान करने के बाद अगला क्वेश्चन, और अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या है।
एथेनॉल के निर्जलन अभिक्रिया की क्रियाविधि को चरणबद्ध तरीके से समझाइए। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की सहायता से प्राथमिक तृतीयक अल्कोहल निर्माण की समीकरण भी लिखिए। 2019, 2021, 2022, तीन साल से लगातार क्वेश्चन आ रहा है। और अब इसके किस प्रकार से इसकी मैकेनिज्म है, क्रियाविधि है, निर्जलीकरण की क्रियाविधि अल्कोहल के, और उससे प्राथमिक और तृतीयक अल्कोहल कैसे नहीं ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की सहायता लेकर। तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की सहायता से एक प्राथमिक द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल में कई बार आपको समझा चुका हूं और आपको सबको तैयार भी हो गए हो गए होंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। और अब इसके निर्जलीकरण की क्रियाविधि क्या है, पूरी मैकेनिज्म क्या है, किस प्रकार से हम इसका क्या करते हैं, निर्जलीकरण करते हैं, तो ध्यान से हम समझेंगे इस चीज को। और ये ऐसा टॉपिक है जो आपको जब बोर्ड एग्जाम देने जाएंगे तो उसमें मिल भी सकता है। और मुझे उम्मीद है ये टॉपिक आपको पूरे पांच अंक का, पांच नंबर का मिलेगा, एथेनॉल के निर्जलन अभिक्रिया की क्रिया विधि। तो इसकी जो मैकेनिज्म है वो शुरू करते हैं बच्चों। क्रियाविधि हेडिंग डाल देंगे हम, क्रिया विधि। ये हो गया हमारा हेडिंग क्रियाविधि। तो मैकेनिज्म कैसे करेंगे, क्या होता है अल्कोहल का निर्जलीकरण? तो अल्कोहल का निर्जलीकरण होता है प्यारे बच्चों, बहुत ध्यान से देखेंगे समझेंगे। हम जानते थे कि अल्कोहल C two H five O H होता है, इसके दो मॉलिक्यूल लेंगे C two H five O H के, और जब हम इसे गर्म करते थे कंसंट्रेट H two S O four की प्रेजेंस में, उसे मिलाकर 140 डिग्री सेल्सियस, 160 डिग्री सेल्सियस पर या 160 से 170 डिग्री सेल्सियस पर, तो यहाँ पर हमें मिलता था 160 से 170 डिग्री सेल्सियस पर। तो हम जब गर्म करते थे अल्कोहल को 160 से लेकर 170 डिग्री सेल्सियस पर, तो हमें मिलता था यहाँ पर, पहले मैं आपको 140 पर ही करता हूँ इसे गर्म, 140 डिग्री सेल्सियस पर, तो ईथर हमें यहाँ प्राप्त होता था, ईथर यहाँ से C two H five O C two H five.
C two H five plus H two O. परंतु यहाँ पर हमें एक हमने तुम्हें सिखाया था, दूसरा कौन सा, C two H five O H को हमने गर्म किया था कंसंट्रेट H two S O four की प्रेजेंस में 160 से 170 डिग्री सेल्सियस पर। तो यहाँ पर हमें क्या मिला था, C two H four plus H two O ethylene. तो हमसे इन दोनों ये रिएक्शन है, इनमें से किसी की भी आपसे पूछ रहे हैं कि आप इनके निर्जलीकरण की क्रियाविधि को स्पष्ट कर दीजिए। तो क्रियाविधि स्पष्ट कैसे होगी? इसी क्रियाविधि में निम्न पदों में पूर्ण होती है। क्रियाविधि, क्रियाविधि प्रथम पद, प्रथम पद नंबर एक। सबसे पहले जो कंसंट्रेट H two S O four है, कंसंट्रेट H two S O four का विषम विखंडन होगा, हेट्रोलाइटिक फिजन होगा, और इसके विषम विखंडन से बनेगा H ion plus H S O four ion. ये है इसका विषम विखंडन। क्या हुआ इसका? विषम विखंडन हुआ। अगले स्टेप में क्या होगा? द्वितीय पद में क्या होगा? द्वितीय पद, द्वितीय पद में क्या होगा? जो अल्कोहल है C H three C H two O H ethanol, ethanol में से ये जो प्रोटॉन है ये एथेनॉल में ऑक्सीजन एटम के पास आकर ऐड होगा, क्योंकि ऑक्सीजन एटम जो है इस पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। क्या है इस पर? लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। और यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की होने की वजह से हाइड्रोजन जो प्रोटॉन है ये यहाँ पर ऐड होगा एच आयन के रूप में, और यहाँ बन जाएगा एच, और यहाँ पर क्या है ओ एच। ये एक अनस्टेबल कंपाउंड बना। क्या बना ये? Unstable compound, ethyl oxonium ion, ethyl oxonium ion. और जो इसका तृतीय पद है, तृतीय पद इथाइल ऑक्सोनियम आयन जो बना, इथाइल ऑक्सोनियम आयन तृतीय पद में क्या होगा? अनस्टेबल आयन है, अपने ऊपर से ये एक वाटर का मॉलिक्यूल यहाँ पर, इसके लोन पेयर थे, एक लोन पेयर से प्रोटॉन अटैच हो गया, तो एथाइल ऑक्सोनियम आयन बना। ये अनस्टेबल है, अपने ऊपर से एक वाटर का मॉलिक्यूल को अलग हटाएगा, और यहाँ से जब वाटर का मॉलिक्यूल एक अलग हटेगा तो वाटर का मॉलिक्यूल अलग हटने के बाद, थोड़ा सा हमने गलती कर रखी है, इसे कर देता हूँ मैं यहाँ, इथाइल ऑक्सोनियम आयन, थोड़ी गलती है, सही कर देता हूँ इसे, मैं थोड़ी सी मिस्टेक हुई। जो इथाइल ऑक्सोनियम आयन बना, ethyl oxonium ion unstable ion है, और ये आयन क्या करेगा, अपने ऊपर अपने पास से एक हाइड्रोजन, एक वाटर का मॉलिक्यूल अलग हटाएगा, और वाटर का मॉलिक्यूल अलग हटते ही तीसरे स्टेप में आकर यहाँ बन जाएगा इथाइल कार्बोनियम आयन। क्या बन जाएगा? इथाइल कार्बोनियम आयन। और जो इथाइल कार्बोनियम आयन बना, अगले स्टेप में क्या होगा, नंबर चार, चौथे स्टेप में जाएंगे अब हम। चौथे स्टेप में जाकर जो इथाइल कार्बोनियम आयन बना था, इथाइल कार्बोनियम आयन, ये भी अनस्टेबल है, ये अपने आप को स्टेबल करने के लिए अपने पास वाले कार्बन से कहेगा कि एक हाइड्रोजन यहाँ से यदि हट जाए तो हम स्टेबल हो सकते हैं। तो यहाँ से ये वाला कार्बन एक प्रोटॉन को निकाल देगा और यहाँ बन जाएगा C H two double bond C H two plus H ion. तो ये बन गया एथीन। क्या बन गया ये? एथीन। अब अगले स्टेप में क्या होगा, जो इसका पांचवा स्टेप है, इसमें जो पहले से उपस्थित था H S O four ion, ये इस एच आयन से रिएक्शन करेगा और वापस में H two S O four बन जाएगा। और इस प्रकार से पांच स्टेप में अल्कोहल का निर्जलीकरण कंप्लीट हुआ। तो पहले पद में क्या हुआ, एच टू एस ओ फोर का विषम विखंडन हुआ। क्या हुआ? एच टू एस ओ फोर का विषम विखंडन, उससे बना एच आयन और H S O four ion. और जो अगला स्टेप था उसमें क्या हुआ, जो H S O four ion और एच आयन बने उनमें से जो एच आयन था प्रोटॉन, वो एथिल अल्कोहल के पास जाता है और उसके ऑक्सीजन एटम के पास जाकर ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉनों से शेयरिंग कर लेता है और वहां पर क्या बना देता है, oxonium ion, ethyl oxonium ion. और अगले स्टेप में जब चलते हैं तो इथाइल ऑक्सोनियम आयन एक अनस्टेबल है, तो अपने पास से वह एक वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज कर देता है, हटा देता है अपने ऊपर से, और क्या बन जाता है, बताइए। Ethyl carbonium ion, ethyl carbonium ion. और इथाइल कार्बोनियम आयन भी एक अनस्टेबल है, तो वह अपने आप को स्टेबल करने के लिए अपने पड़ोसी कार्बन से एक प्रोटॉन को अलग करने के लिए कहता है और वहां से एक प्रोटॉन कार्बन अलग कर देता है, और जब वह कार्बन अलग करता है प्रोटॉन को तो बन जाता है एथीन। क्या बना? एथीन। और एथीन बनने के बाद जब एच आयन इससे हमें मिलता है तो वह एच आयन जो पहले से उपस्थित एच एस ओ फोर था उससे जाकर रिएक्शन कर लेता है और एच टू एस ओ फोर में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये था पांच स्टेप में चरणबद्ध तरीके से एथिल अल्कोहल का निर्जलीकरण। और मैंने इसके बाद जो इसमें क्वेश्चन जोड़ रखा था वो आपको करा दिया है, कई बार करा दिया कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की सहायता से आप प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे। तो बच्चों प्राथमिक अल्कोहल, द्वितीयक अल्कोहल, तृतीयक अल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की सहायता से, ये मैंने आपको बताया है कि आप कौन से अल्कोहल से कौन सा अभिकर्मक प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी के साथ अब यहाँ पर कितने मिनट हो गया, अब यहाँ पर ये।